नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप पेपर वाइज और टॉपिक वाइज एडिटोरियल के आर्टिकल्स की वीडियोस को देख सकते हो प्लेलिस्ट में जाके। डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन कोर्सेज के बारे में। आप video.onlyias.in पर जाके, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ये सारे कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हो। Political science course, current affair test series, mains booster programme. और अगर आपको कोई डाउट हो इन कोर्सेज से संबंधित तो आप अपना डाउट सेंड कर सकते हो onlyiassales@gmail.com पर। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इंपॉर्टेंट आर्टिकल डॉलर के मुकाबले में रुपी की गिरती वैल्यू के बारे में है। जीएस पेपर 2 के इस टॉपिक के साथ आप आर्टिकल को कनेक्ट कर सकते हो। क्या कंटेस्ट है? कंटेस्ट ये है कि रुपी की वैल्यू बहुत ज्यादा कम हो गई है डॉलर के मुकाबले में, इवन ऑल टाइम लो पर पहुंच गई है। कल इंट्राडे ट्रेडिंग में रुपया डॉलर के मुकाबले में 69 के आसपास ट्रेड कर रहा था। 1 जनवरी से अभी तक रुपया जो है डॉलर के मुकाबले में 8% तक कम हो गया है। वैसे वो देखो, जो इमर्जिंग मार्केट्स की करेंसीज हैं, for example China, Brazil, Mexico, इन सब देशों की जो करेंसीज हैं डॉलर के मुकाबले में काफी कम वैल्यू पर ट्रेड कर रही हैं। लेकिन इंडिया की जो करेंसी है वो वर्स्ट परफॉर्मिंग है। यहां पर देखिए MSCI, ये इमर्जिंग मार्केट्स करेंसी इंडेक्स है। ये जो इंडेक्स है अप्रैल से अभी तक 6% कम हो गया है। रीजंस क्या हैं? रीजंस की हम बात करते हैं। देखो, रीजंस जानने से पहले बेसिक्स से मैं आपको अवगत करवाना चाहता हूं। आप रूल लगाइए डिमांड एंड सप्लाई। अगर किसी चीज की डिमांड बढ़ती है तो उस चीज की वैल्यू भी बढ़ जाती है, और अगर किसी चीज की डिमांड कम हो जाती है, सप्लाई ज्यादा हो जाती है, तो उस चीज की वैल्यू कम हो जाती है। अब यहां पे हम रीजंस की बात करते हैं। देखो, सबसे पहले इंपॉर्टेंट रीजन है इंटरनेशनल मार्केट में ऑयल प्राइसेस का बढ़ना। तेल के जो दाम है, क्रूड ऑयल के जो दाम है इंटरनेशनल मार्केट में बहुत ज्यादा बढ़ गए हैं। तो इस वजह से हमें ज्यादा डॉलर्स खर्च करने पड़ रहे हैं ऑयल को इंपोर्ट करने के लिए, यानी हमारे देश से जो डॉलर है वो जा रहा है, यानी डॉलर की जो डिमांड है वो बढ़ रही है, सप्लाई कम हो रही है। तो जैसा हमने बेसिक रूल डिस्कस किया, जिस चीज की सप्लाई कम होगी, डिमांड ज्यादा होगी, उस चीज का रेट बढ़ेगा। उसी वजह से डॉलर का जो रेट है वो बढ़ रहा है और रुपी यानी रुपए का जो रेट है वो कम हो रहा है। तो ये सबसे पहले इंपॉर्टेंट रीजन है। इसी की वजह से जो हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट है वो बहुत ज्यादा बढ़ रहा है। यहां पर देखो, डेटा गिवन है, 2017-18 के लास्ट क्वार्टर में करंट अकाउंट डेफिसिट था 1.9%, और जबकि 2016-17 के लास्ट क्वार्टर में, फोर्थ क्वार्टर में करंट अकाउंट डेफिसिट था सिर्फ 0.6%। और संभावना यह है कि फाइनेंशियल ईयर 2019 में यानी 2019 में करंट अकाउंट डेफिसिट पहुंच जाएगा 2.5% तक। करंट अकाउंट डेफिसिट क्यों इंक्रीज हो रहा है? क्योंकि जो हमारा इंपोर्ट है वो बढ़ गया है। मैं आपको एग्जांपल की सहायता से बताता हूं, सिंपल फंडा है। पहले रुपए की कीमत डॉलर के मुकाबले में थी, मान लेते हैं 60 रुपए, और आज रुपए की कीमत डॉलर के मुकाबले में है 69 रुपीज।
हम मान लेते हैं एक बार के लिए कि पहले भी हम एक बैरल क्रूड ऑयल को इंपोर्ट कर रहे थे और एक बैरल क्रूड ऑयल की कीमत थी $100 यानी $100, और आज भी हम एक बैरल क्रूड ऑयल को इंपोर्ट कर रहे हैं और आज भी एक बैरल क्रूड ऑयल की कीमत है $100। तो पहले देखो हमें एक बैरल क्रूड ऑयल इंपोर्ट करने के लिए खर्च करने पड़ते थे 100 इंटू 60 6,000 रुपीज, लेकिन आज के समय में चूंकि रुपए की जो कीमत है डॉलर के मुकाबले में कमजोर हो गई है, 69 पे ट्रेड कर रहा है रुपया, तो आज उसी एक बैरल क्रूड ऑयल को इंपोर्ट करने के लिए हमें रुपया खर्च करना पड़ेगा 6900 यानी 6900 रुपीज। तो इंपोर्ट की वैल्यू बढ़ गई है, इसलिए करंट अकाउंट डेफिसिट भी बढ़ गया है और फ्यूचर में और भी ज्यादा बढ़ने की संभावना है। तो ये हमने पहला रीजन डिस्कस किया जिसकी वजह से जो रुपए की वैल्यू है डॉलर के मुकाबले में कमजोर हो गई है। अब दूसरे रीजन की बात करते हैं। दूसरा रीजन जो आर्टिकल में बताया जाता है वो ये है कि ट्रेड वार चल रहा है विभिन्न कंट्रीज के बीच, यह भी एक रीजन है। हालांकि देखो ये तो साफ है कि इमर्जिंग मार्केट्स की करेंसीज पे ट्रेड वार का बहुत बुरा असर पड़ा है, लेकिन स्पेसिफिकली बात करें कि रुपए की वैल्यू पर किस प्रकार का प्रभाव पड़ा है ग्लोबल ट्रेड वार की वजह से, वो अभी साफ तौर पे कहा नहीं जा सकता। अब तीसरे रीजन की बात करते हैं। तीसरा रीजन है यूएसए में टाइट मॉनेटरी पॉलिसी। यूएसए में जो इंटरेस्ट रेट्स हैं वो काफी ज्यादा टाइटन कर दी गई हैं। इसकी वजह से क्या हुआ है, ना सिर्फ अमेरिका से इन्वेस्टमेंट इंडिया में कम हो गई है। अब देखो अगर यूएसए से जो इन्वेस्टमेंट है इंडिया में नहीं आएगी, मतलब डॉलर जो है इंडिया में नहीं आएगा, तो इसका असर क्या होगा? इसका असर यही होगा ना, डॉलर की इंडिया में कमी हो जाएगी। पहले डॉलर काफी ज्यादा आ रहा था इंडिया में, इसलिए रुपया जो था डॉलर के मुकाबले में वो ठीक ठाक वैल्यू पे ट्रेड कर रहा था। अब यूएसए में वहां के जो लोग हैं, कंपनीज हैं, वो आसानी से लोन नहीं ले पा रहे हैं बैंकों से, तो इसलिए वहां से डॉलर नहीं आ रहा है इंडिया में, डॉलर की कमी हो रही है। ना सिर्फ इतना, इसका दूसरा भी काफी गहरा इंपैक्ट है। क्या है? देखो यूएसए में जो मॉनेटरी पॉलिसी है काफी टाइट है, तो इसलिए यूएसए की कंपनीज जिन्होंने पहले इंडिया में इन्वेस्ट करके रखा था, इनको यह लगता है कि अब तो देखो यूएसए में ही ट्रेड करने का फायदा है, इसलिए उन्होंने पहले जो इन्वेस्टमेंट इंडिया में करके रखी थी उस इन्वेस्टमेंट को भी वो वापस अपने देश में यानी यूएसए में ले जा रही हैं। यहां पे देखिए आंकड़ा दिया हुआ है फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स। मई में फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स ने 29,714 29,714 करोड़ रुपए बाहर लेके गए अपने देश में, और जबकि अप्रैल में यह आंकड़ा था सिर्फ 15,561 करोड़। यानी फॉरेन इन्वेस्टमेंट हमारे देश से वापस जा रही है, आउटफ्लो देखने को मिल रहा है। अब देखो फॉरेन इन्वेस्टमेंट वापस जा रही है, मतलब डॉलर जो पहले इंडिया में था वो वापस जा रहा है, तो इंडिया में डॉलर की कमी हो जाएगी, और जिस चीज की कमी होती है उस चीज की डिमांड ज्यादा होती है, उस चीज की वैल्यू बढ़ जाती है। इसी वजह से रुपी का डेप्रिसिएशन हो रहा है डॉलर के मुकाबले में। और आगे एक पॉइंट ये बोला गया है, ये जो इन्वेस्टमेंट बाहर गई है ये इन्वेस्टमेंट इंडिया के बॉन्ड्स में थी, तो बॉन्ड्स में इन्वेस्टमेंट कम हो गई है, इसलिए बॉन्ड्स के जो प्राइसेस हैं वो भी कम हो गई है और इंडिया की बॉन्ड मार्केट में भी क्राइसिस देखने को मिल रहे हैं। लास्ट में कंक्लूजन में ये बोला जाता है कि देखो फ्यूचर में रुपए की जो वैल्यू है डॉलर के मुकाबले में वो और भी कम हो सकती है, यानी इससे भी बुरी सिचुएशन आ सकती है। क्यों? क्योंकि यूएसए में जो मॉनेटरी पॉलिसी है वो और भी ज्यादा टाइटन हो सकती है। अगर ऐसा होता है तो और भी ज्यादा डॉलर का आउटफ्लो देखने को मिलेगा इंडिया से, यानी इन्वेस्टर्स डॉलर में अपनी इन्वेस्टमेंट को बाहर इंडिया से लेके जाएंगे यूएसए में, डॉलर की कमी हो जाएगी इंडिया में और फिर से रुपए की जो वैल्यू है डॉलर के मुकाबले में कम हो जाएगी। लास्ट में ये बोला जाता है कि आरबीआई ने वैसे तो देखो अपनी भी जो मॉनेटरी पॉलिसी थी उसको टाइटन कर दिया था ताकि रुपया जो है मार्केट में कम अवेलेबल हो। रुपया भी अगर मार्केट में कम अवेलेबल होगा, रुपए की डिमांड जो है बढ़ेगी तो रुपया भी एप्रिशिएट होगा, लेकिन इसका कुछ खास असर देखने को नहीं मिल रहा है। आप मेरे एक क्वेश्चन का आंसर दीजिए, अगर रुपए की वैल्यू कम होती है डॉलर के मुकाबले में तो इसका क्या प्रभाव होता है? देखो इसके काफी सारे इफेक्ट्स होते हैं। सबसे पहला इफेक्ट तो हमने डिस्कस किया कि करंट अकाउंट डेफिसिट बढ़ जाता है। उसके बाद अगर डॉलर एक लेवल से ज्यादा कम हो जाता है इंडिया में तो हमारे जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व हैं वो कम हो जाएंगे, इससे बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस भी आ सकते हैं, लेकिन अभी वो सिचुएशन नहीं है, मतलब अभी हालात इतने ज्यादा खराब नहीं है, अभी हमारे पास इनफ फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स हैं। इसके अलावा जो एक्सपोर्ट है वो बढ़ जाता है अगर रुपए की वैल्यू कमजोर होती है। जो इंपोर्ट है वो घट जाता है क्योंकि इंपोर्ट काफी महंगा पड़ता है। जैसे क्रूड ऑयल इंडिया बहुत ज्यादा इंपोर्ट करता है और क्रूड ऑयल इंडिया को अभी बहुत ज्यादा महंगा पड़ रहा है, इस वजह से डोमेस्टिक मार्केट में पेट्रोल और डीजल के जो दाम हैं बहुत ज्यादा बढ़ गए हैं। तो अगला पॉइंट ये है इन्फ्लेशन, यानी अगर रुपए की वैल्यू बहुत ज्यादा कमजोर होती है तो इन्फ्लेशन बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। और लास्ट में एक पॉइंट ये भी दिया जा सकता है कि देखो हमारे देश से स्टूडेंट्स या फिर दूसरे लोग जो दूसरे देशों में जाते हैं घूमने के लिए या फिर पढ़ने के लिए, उनको भी बहुत ज्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। लेकिन वो लोग जो डॉलर के फॉर्म में रेमिटेंस इंडिया में भेजते हैं तो उनको फायदा होता है। तो ये सारे इफेक्ट्स हमने डिस्कस किए कि अगर रुपए की वैल्यू कम होती है डॉलर के मुकाबले में तो क्या कुछ होता है।
तो इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you very much for discussion.